दोस्तों अगर आप यहाँ पे इस चीज़ को समझो, हम यहाँ पे एक रेंटेड एकोमोडेशन में रह रहे हैं जिसका जो रेंट है वो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ का है और जो डिफरेंस है यानी कि ईएमआई माइनस जो रेंट है।
तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। हम ये देखेंगे कि buying a house versus renting a house, इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको चूज करना चाहिए। जो भी कंफ्यूजन है दोस्तों, जो भी क्वेरीज हैं, आपकी सारी की सारी क्वेरीज इस वीडियो में सॉल्व होने वाली हैं। दोस्तों हम कई सारे सिनेरियोज देखने वाले हैं इस वीडियो में, जैसे कि सबसे पहला सिनेरियो है बाइंग अ हाउस, यानी कि जब आप एक नया घर खरीदते हो तो यूजुअली आप एक लोन लेते हो दोस्तों, जिसे हम कहते हैं होम लोन, और उसका ईएमआई कैसे कैलकुलेट होता है, तो इसका कैलकुलेशन हम देखेंगे एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। दूसरे सिनेरियो में दोस्तों हम ये देखेंगे कि अगर आप एक रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो, यानी कि आप रेंट पे रहते हो, तो दोस्तों उसके हिसाब से आपका जो मंथली रेंट जाता है और जो डिफरेंस है ईएमआई और रेंट के बीच में, यानी कि अगर आपने होम लोन नहीं लिया लेकिन आप एक रेंटेड एकोमोडेशन में रह रहे हो, लेकिन जैसे कि आपको पता है कि ईएमआई जो है वो ज्यादा होता है कंपेयर टू जो आप रेंट पे करते हो एक रेंटेड एकोमोडेशन में, तो वो डिफरेंस दोस्तों अगर आप एक SIP systematic investment planning के जरिए आप किसी अच्छे म्यूचुअल फंड में निवेश करते हो तो आपको कितना रिटर्न्स मिल सकता है। तो दोस्तों ये सिनेरियो हम देखेंगे। इसके बाद दोस्तों जब आप एक नया घर खरीदते हो या फिर आप एक रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो, दोनों ही केसेस में आपके नेटवर्थ कितना होगा अगले 20 साल के बाद। दोस्तों हम 20 साल का एग्जाम्पल लेने वाले हैं और आपका सिमुलेशन करेंगे हम नेटवर्थ का। तो दोस्तों ये भी चीज इंपॉर्टेंट है कि आपको कैलकुलेशंस के हिसाब से अच्छे से प्लानिंग करने की जरूरत है कि आपको वाकई में एक अपना नया घर खरीदना चाहिए या फिर रेंटेड एकोमोडेशन में रहना चाहिए। तो दोस्तों ये सारी चीजें हम देखेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों कैलकुलेशंस की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ी सी चीजें बता देता हूं। जब आप एक अपना खुद का घर खरीदते हो तो दोस्तों एक मेंटल पीस होता है कि हाँ आप अपने खुद के घर में रह रहे हो और आप कुछ भी कर सकते हो दोस्तों। जैसे कि आपको रेंटेड एकोमोडेशन में थोड़े से लिमिटेशंस होते हैं जो कि मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, वैसे लिमिटेशंस दोस्तों आपके जो खुद के घर है उसमें नहीं होती। तो दोस्तों इसी चीज को हम कहते हैं मेंटल पीस, जो कि आपको अपने खुद के घर में मिलती है। ये एक एडवांटेज है जब आप अपने खुद के घर में रहते हो। दूसरी तरफ दोस्तों अगर आप एक रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो तो उधर का एडवांटेज ये है कि आपका जो रेंट अमाउंट जाता है वो कम है दोस्तों कंपेयर टू जो आपकी लोन की ईएमआई जाती है जब आपका खुद का घर होता है। तो उसका जो प्रेशर है वो लेस अमाउंट का प्रेशर होता है कंपेयर टू जो लोन के ईएमआई का प्रेशर होता है। लेकिन दोस्तों ये फैक्टर नहीं होना चाहिए कि आप एक घर खरीदो ही नहीं। तो दोस्तों मेंटल पीस के लिए आपको कभी ना कभी एक घर खरीदना ही होता है। और दोस्तों आपको भी पता है कि हम इंडियंस की एक ड्रीम होती है कि हमारा खुद का घर हो। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम हमारे एक्सेल कैलकुलेटर की मदद से कि ये जो कैलकुलेशंस है ये किस तरीके से काम करते हैं जब हम अपना खुद का एक घर लेते हैं या फिर जब हम रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हैं।
तो दोस्तों हम ये एक्सेल कैलकुलेटर यूज करेंगे हमारा buying a house versus renting a house इसका कंपैरिजन करने के लिए। दोस्तों अगर आपको ये कैलकुलेशंस कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्लेक्स लग रहा है तो हम one scenario at a time लेंगे। तो यहाँ पे इन सेल्स को मैं हाइड कर देता हूँ।
तो हम Buying a House का सिनेरियो जो है ये सबसे पहले ले लेते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे ये सारे सिनेरियोज देखने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ कि Buying a House. तो दोस्तों यूजुअली आप क्या करते हो कि जब भी आप घर खरीदोगे तो नॉर्मली होम लोन को लिया जाता है दोस्तों। तो हम सबसे पहले होम लोन का जो ईएमआई है वो कैलकुलेट करके चेक करेंगे कि अगर हमारा जो घर है, हमारे एग्जाम्पल में जो हाउस कॉस्ट है वो सिक्सटी लाख रुपीज़ का है। दोस्तों आपके केस में हो सकता है कि फिफ्टी लैक्स का हो या फिर सेवेंटी लैक्स या फिर कोई और अमाउंट का हो सकता है। हमारे एग्जाम्पल में हम सिक्सटी लाख का हाउस कॉस्ट लेने वाले हैं और अगर आप ट्वेंटी लैक्स का डाउन पेमेंट करते हो तो हमारा जो लोन का अमाउंट है वो दोस्तों फोर्टी लैक्स का हो जाता है, यानी कि हमें फोर्टी लैक्स की लोन की जरूरत पड़ेगी। तो फोर्टी लैक्स का हम प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पे डालेंगे। आपका जो लोन अमाउंट है वो दोस्तों डिपेंड करेगा कि आपका सिनेरियो क्या है, तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे अमाउंट डाल के चेक कर सकते हो। इसके अलावा आपका जो इंटरेस्ट रेट है होम लोन का वो हम यहाँ पे डालेंगे और tenure इन ईयर्स यानी कि ट्वेंटी ईयर्स का हम एग्जाम्पल लेने वाले हैं। दोस्तों इन तीन चीजों को डाल के आपका जो ईएमआई है वो यहाँ पे अपने आप दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका thirty one thousand and twelve rupees का ईएमआई होता है। दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो लोन है वो आपको कितना लंबा रखना है। समझो अगर आपको पंद्रह साल का ही लोन लेना है तो यहाँ पे आप फिफ्टीन ईयर्स जो है वो डालोगे, एंटर पे क्लिक करोगे तो अकॉर्डिंगली आपका जो ईएमआई है वो कैलकुलेट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको टोटल इंटरेस्ट भी दिखेगा कि आपका जो लोन का tenure है उसमें आपको टोटल इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा और टोटल अमाउंट यानी कि जो टोटल इंटरेस्ट है वो और आपने जो प्रिंसिपल अमाउंट लिया है वो। तो दोस्तों ये दोनों चीजों को ऐड करके आपको टोटल अमाउंट इतना पे करना होगा। दोस्तों हमारे एग्जाम्पल में हम इसको ट्वेंटी इयर्स का रखेंगे तो ट्वेंटी इयर्स के केस में आपका जो ईएमआई है वो है thirty one thousand and twelve rupees का। दोस्तों इस एक्सेल कैलकुलेटर के अलावा मैंने आपके लिए एक फ्री ईएमआई कैलकुलेटर भी बनाया है जो कि मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल पे आके FinCalC ब्लॉग सर्च करना है तो यहाँ पे आपको मेरी वेबसाइट दिखेगी fincalci dash blog dot in. तो दोस्तों जैसे ही आप मेरे वेबसाइट पे आते हो यहाँ पे आपको होम पेज पे ये कैलकुलेटर्स का लिंक दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो जो भी दोस्तों कैलकुलेटर्स मैंने बनाए हैं वो आपको दिखेंगे यहाँ पे। दोस्तों ये इनकम टैक्स और होम लोन का कैलकुलेटर मैंने अभी के लिए बनाया है। आगे आने वाले टाइम में हम mutual funds, SIP, PPF ये सारे कैलकुलेटर्स यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। तो दोस्तों आपको अगर होम लोन का ईएमआई कैलकुलेट करना है तो यहाँ पे लोन ईएमआई कैलकुलेटर इस पे क्लिक करना होगा। तो आपको एक न्यू विंडो में जो होम लोन का कैलकुलेटर है वो ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों हमारे केस में जो एग्जांपल हमने लिया है forty lakh rupees, seven percent and twenty years का जो tenure है वो हम यहाँ पे डालेंगे इस फॉर्म में। तो ये फोर्टी लाख रुपीस का हमने लोन अमाउंट डाल दिया और फिर हमारा जो इंटरेस्ट रेट है वो सेवन परसेंट का है एंड tenure इन मंथ्स लगेगा दोस्तों, तो ईयर्स को हमें कन्वर्ट करना होगा मंथ्स में। तो ट्वेंटी ईयर्स जो है इसका अगर हम मंथ्स में कन्वर्ट करेंगे तो टू फोर्टी मंथ्स हो जाता है, तो टू फोर्टी मंथ्स हम यहाँ पे डालेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो आपका E M I thirty one thousand and twelve rupees का होता है, जो कि मैच करेगा आपका इस ई एम आई से जो कि है thirty one thousand and twelve rupees का। टोटल इंटरेस्ट जो है thirty four lakhs forty two thousand eight seventy, जो कि इस नंबर से मैच कर रहा है और टोटल अमाउंट भी दोस्तों यहाँ पे मैच करेगा। तो दोस्तों आप बहुत ही आसानी से आपका जो ईएमआई है, टोटल इंटरेस्ट है और टोटल अमाउंट है वो आप इस पेज से कैलकुलेट कर सकते हो। इस कैलकुलेटर को यूज करके आप अपना लोन का ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। दोस्तों ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी डाल दूंगा ताकि आप आसानी से आपका लोन का ईएमआई कैलकुलेट कर सको।
दोस्तों अब तक तो आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल गई, तो एक लाइक तो बनता ही है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले ऐसे वीडियोस आप देख सकें।
अब दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारे एक्सेल पे। तो दोस्तों इस तरीके से आपका जो हर महीने लोन का अमाउंट है वो जाते रहेगा अगले 20 सालों तक आपका 7% का लोन का इंटरेस्ट के हिसाब से। और दोस्तों आप टोटल इंटरेस्ट जो है वो इतना भरोगे जो कि है thirty four lakhs forty two thousand eight hundred and seventy rupees. दोस्तों मैंने अलग से वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें मैंने आपको ये समझाया कि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट आपका कैसे कैलकुलेट हुआ है। तो दोस्तों आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों tenure इन ईयर्स जो है यानी कि 20 साल का हमने यहाँ पे कंसिडर किया है। दोस्तों जितना कम से कम आपका tenure होगा उतना कम से कम आप टोटल इंटरेस्ट भरोगे। समझो अगर आपने यहाँ पे 15 साल में ही आपका जो लोन है वो खत्म कर दिया तो यहाँ पे हम 15 साल का जो tenure है वो डालेंगे तो दोस्तों आपका टोटल इंटरेस्ट कम हो जाता है। लेकिन दोस्तों उसके हिसाब से आपका ईएमआई भी बढ़ जाता है। तो जितना कम से कम आप tenure रखोगे उतना ही ज्यादा आपका ईएमआई होगा, लेकिन उतना ही कम आपको टोटल इंटरेस्ट पे करना होगा। अगर आप इसको 10 साल में ही खत्म कर देते हो तो आपका ईएमआई बढ़ के हो गया 46,443, लेकिन दोस्तों टोटल इंटरेस्ट आपको सिर्फ fifteen lakh seventy three thousand two hundred and seven rupees का पे करना होगा। तो दोस्तों इस चीज को हम वापस से 20 इयर्स का कर देते हैं। इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों यहाँ पे ये है कि आपके सैलरी पे डिपेंड करता है कि आपको कितने का ईएमआई रखना चाहिए। अब दोस्तों हम हमारे दूसरे सिनेरियो पे बढ़ते हैं जो कि है रेंटेड एकोमोडेशन का। तो दोस्तों जो मैंने कॉलम्स यहाँ पे हाइड किए थे उनको मैं अनहाइड कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे हमारा रेंटेड एकोमोडेशन का एग्जांपल आएगा। तो दोस्तों जो हमने 60 लाख रुपीस का घर लिया है, जहाँ पे हमने 40 लाख रुपीस का लोन लिया है, समझो अगर हमें ऐसा ही घर रेंटेड एकोमोडेशन में मिले और दोस्तों उसका जो रेंट है वो 15,000 रुपीस का है, तो आपका जो 15,000 रुपीस का रेंट है वो आप हर महीने भरते जाओगे अगले 20 साल तक के लिए। दोस्तों हमने यहाँ पे कंसिडर किया है, हम यहाँ पे सिमुलेशन कर रहे हैं अगले 20 ईयर्स के लिए कि आपका 15,000 रुपीस का रेंट के हिसाब से आप टोटल रेंट दोस्तों इतना भरोगे। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ हम एक और चीज यहाँ पे ये करेंगे कि ईएमआई माइनस रेंट, यानी कि जो भी आप ईएमआई पे कर रहे हो आपकी सैलरी में से 31,012 रुपीस का, दोस्तों ये चीज़ हमें ये बताती है कि आप केपेबल तो हो कि आप इतना ईएमआई पे कर सकते हो, लेकिन अगर हम ये Buying a House के जगह अगर हम रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हैं और अगर हर महीने हम पंद्रह हज़ार रुपये एज अ रेंट पे कर रहे हैं तो ऊपर का जो अमाउंट है यानी कि ये जो ईएमआई है माइनस जो रेंट अमाउंट है वो आपका डिफरेंस है दोस्तों, जो कि है ईएमआई माइनस रेंट, तो वो आपका आता है सिक्सटीन थाउजेंड एंड ट्वेल्व रुपीज़ का, जो कि फिफ्टीन थाउजेंड के ऊपर का अमाउंट है। तो दोस्तों अगर ये अमाउंट अगर आप रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो और इस अमाउंट को अगर आप किसी एसआईपी यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग के जरिए किसी अच्छे म्यूचुअल फंड में निवेश करते हो वो वाला अमाउंट, तो दोस्तों आपको कितना रिटर्न्स मिलेगा उसका सिमुलेशन हमने यहाँ पे देखा है दोस्तों। अब ये आपके म्यूचुअल फंड के सिलेक्शन पे डिपेंड करता है कि आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न्स कितना मिलेगा। समझो अगर आपको दस परसेंट का एक्सपेक्टेड रिटर्न्स मिलता है, जो कि आपको किसी भी अच्छे म्यूचुअल फंड में दोस्तों मिल सकता है, अगले बीस साल तक के लिए दोस्तों आपका जो एसआईपी का बैलेंस है वो हो जाएगा one crore twenty two lakh seventy six thousand three hundred and eighteen rupees का। लेकिन दोस्तों अगर आपने एक ऐसा म्यूचुअल फंड चूज किया जिसमें समझो अगर आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न्स पर ईयर के हिसाब से एट परसेंट है, तो दोस्तों उसी के हिसाब से आपका जो बैलेंस है वो थोड़ा सा कम रह जाएगा। Ninety five lakhs ten thousand two fifty eight rupees का आपका जो बैलेंस है वो होगा बीस साल के बाद। दोस्तों अगर आप यहाँ पे इस चीज को समझो, हम यहाँ पे एक रेंटेड एकोमोडेशन में रह रहे हैं जिसका जो रेंट है वो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का है और जो डिफरेंस है यानी कि ईएमआई माइनस जो रेंट है वो आपका यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है और ये अमाउंट हम हर महीने एक अच्छे म्यूचुअल फंड में डाल रहे हैं और उसका जो एसआईपी का रिटर्न्स है उसके हिसाब से आपको इतना बैलेंस आ जाएगा अगले बीस साल तक के लिए। दोस्तों अगर आप दस साल का लोन लेते हो तो अगले दस साल में आपका एसआईपी बैलेंस इतना होगा और टोटल अमाउंट आप इतना पे करोगे। तो यहाँ पे हम 20 इयर्स के केस में बढ़ते हैं। यहाँ पे आपका टोटल अमाउंट आप seventy four lakhs forty two thousand eight seventy rupees का पे कर रहे हो और आपका जो टोटल एसआईपी बैलेंस है वो इतना हो जाएगा। अब दोस्तों 20 साल के बाद आपका एक घर होगा खुद का। सिर्फ 20 साल के बाद ही नहीं दोस्तों, जब आप पहले महीने से आपका जो ईएमआई पे कर रहे हो उसी टाइम से आप एक अपने ओन हाउस में रहना शुरू करते हो दोस्तों। लेकिन यहाँ पे आप अपने ओन हाउस में नहीं रह रहे, यहाँ पे आप एक रेंटेड एकोमोडेशन में रह रहे हो। तो आपको तो पता ही है कि रेंटेड एकोमोडेशन में कैसे लिमिटेशंस होते हैं और दोस्तों कैसी फीलिंग आती है। आपका जो खुद का घर है वैसी फीलिंग दोस्तों आपको एक रेंटेड एकोमोडेशन में रहकर नहीं आएगी। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें कि आपका जो एसआईपी बैलेंस है जो कि आपने ईएमआई माइनस रेंट जो डिफरेंस है उसको यूज करके आपने म्यूचुअल फंड में निवेश किया, उसका जो बैलेंस है दोस्तों वो ज्यादा है, जो कि आपको Buying a House के केस में नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि आपने पूरा जो अमाउंट है वो आपने ईएमआई में डाल दिया है आपका जो सेविंग्स है उसके अलावा। तो दोस्तों हमारा जो तीसरा सिनेरियो है जो कि है नेटवर्थ आफ्टर सिमुलेशन, तो हमने अगले 20 साल का सिमुलेशन किया है, आपने टोटल अमाउंट इतना पे किया आपके खुद का घर खरीदने के लिए, और यहाँ पे अगर आप रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो आपका जो एसआईपी।
बैलेंस बचता है वो इतना बचता है। लेकिन दोस्तों आपका नेटवर्थ कितना होता है, तो यहाँ पे इस केस में आपका खुद का घर एक खरीदा हुआ है, लेकिन यहाँ पे आप रेंटेड एकोमोडेशन में रह रहे हो अभी भी और आपका एक खुद का घर नहीं है। तो दोस्तों क्योंकि हमने जो हाउस का कॉस्ट है वो 60 लाख रुपीस का लिया था हमारे एग्जाम्पल में, तो यहाँ पे आपका नेटवर्थ कैलकुलेट करने के लिए हमें थोड़े से पॉइंट्स कंसिडर करने होंगे। Down payment is saved in rent. दोस्तों यानी कि जब आप रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो, याद है आपने 20 लाख रुपीस का डाउन पेमेंट किया है जब आपने घर खरीदा है, तो दोस्तों वो 20 लैक्स आपका सेव हो जाता है। तो यहाँ पे आपका एसआईपी बैलेंस है, यहाँ पे मैं उस 20 लैक्स को ऐड कर दूंगा। तो दोस्तों आपका जो टोटल है वो हो जाता है 1.15 करोड़ रुपीस का। अब दोस्तों दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि own a house during and after loan. तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि पहले महीने से ही जब आपने ईएमआई पे करना शुरू किया, वहां से आप अपने खुद के घर में रह रहे हो, तो जो फीलिंग आपको खुद के घर में रहने वाली आएगी दोस्तों वो आपको पहले महीने से ही आएगी, जो कि दोस्तों आपको यहाँ पे मिसिंग लगेगा जब आप रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो। और दोस्तों तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये है कि ओन हाउस एप्रिसिएशन, यानी कि जो घर आपने यहाँ पे खरीदा है दोस्तों वो टाइम के साथ उसकी जो वैल्यू है वो तो बढ़ेगी ही। तो दोस्तों अगर आपको याद है हमने जो हाउस कॉस्ट लिया था यहाँ पे हमने 60 लाख रुपीस का घर खरीदा है, तो दोस्तों इसका अगर हम 3 से लेके 5% का एप्रिसिएशन होता है दोस्तों, जो कि एक एवरेज एप्रिसिएशन माना जाता है हाउस कॉस्ट में, तो दोस्तों अगर हम 5% का भी एप्रिसिएशन अज्यूम करें हर साल के हिसाब से, तो दोस्तों 60 लाख का अगर 5% का एप्रिसिएशन रखें अगले 20 इयर्स तक के लिए, तो दोस्तों वो हो जाएगा 1.2 करोड़ रुपीस का। तो यहाँ पे हम एप्रिसिएशन नोट डाउन कर लेते हैं। तो आपका जो हाउस का कॉस्ट है वो होगा 1.2 करोड़ रुपीस का 20 साल के बाद। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे अगर हम ये देखें कि 20 साल के बाद आपका जो हाउस का वैल्यू है वो है 1.2 करोड़ रुपीस का, और 20 साल से आप अपने खुद के घर में रह रहे हो तो दोस्तों इसकी वैल्यू 1.2 करोड़ रुपीस की है। और अगर आप रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो तो 20 साल के बाद अगर आपने एक्सपेक्टेड रिटर्न्स 8% का रखा तो आपका जो एसआईपी का बैलेंस है वो हो जाता है 1.15 सीआर रुपीस का। दोस्तों इस फिगर में हमने हमारा जो डाउन पेमेंट किया था खुद का घर खरीदने के टाइम वो भी ऐड करके रखा हुआ है। तो दोस्तों इस केस में जब आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न्स 8% का मिलेगा तो दोस्तों खुद का घर खरीदना थोड़ा सा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपकी जो 20 साल के बाद जो खुद के घर की वैल्यू हो जाती है वो होती है 1.2 करोड़ रुपीस की। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ अगर समझो आपने अगर एक अच्छे म्यूचुअल फंड में भी निवेश किया जिसके हिसाब से आपको 10% के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न्स मिल रहा है हर साल के हिसाब से, तो दोस्तों यहाँ पे आपका 1.42 करोड़ रुपीस का एसआईपी बैलेंस हो जाता है, जिस केस में एक रेंटेड एकोमोडेशन में रहना थोड़ी सी अच्छी चीज हो जाती है जहां तक हम हमारा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का स्टेटस देखते हैं। लेकिन दोस्तों वही बात फिर से आ जाती है कि आप यहाँ पे रेंटेड एकोमोडेशन में रहोगे अगले 20 साल तक के लिए, लेकिन यहाँ पे आप पहले महीने से ही अपने खुद के घर में रहोगे, भले ही आपको थोड़ा सा जो रिटर्न्स है वो कम है, लेकिन दोस्तों आपके खुद के घर में रहने वाली फीलिंग आपको आती रहेगी। दोस्तों यहाँ पे दो चीजें हमने कंसिडर नहीं की है, जैसे कि आपको दिख रहा है कि कंसिडरेशंस में मैंने ये नोट डाउन किया है कि अगर आप खुद का घर खरीदते हो तो दोस्तों आपको मेंटेनेंस कॉस्ट हर महीने देना ही पड़ता है, और अगर आप देखो तो आराम से आपको ढाई हजार या फिर तीन हजार रुपए का मेंटेनेंस कॉस्ट हर महीने देना ही पड़ेगा। तो वो चीज हमने कंसिडर नहीं की है हमारे एक्सेल कैलकुलेटर में। दूसरी तरफ हमने एक और चीज कंसिडर नहीं की है कि अगर आप रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हो तो हर साल दोस्तों अगर आपका रेंट इंक्रीज होता है तो दोस्तों वो चीज भी हमने कंसिडर नहीं की है। तो अगर आपको उन चीजों को भी कंसिडर करना है तो आप अकॉर्डिंगली यहाँ पे हर एक साल में जो है रेंट इंक्रीज कर सकते हो यहाँ पे रेंटेड एकोमोडेशन में, या फिर दूसरी तरफ आप Buying a House में आप अपना EMI है उसमें आप ऐड कर सकते हो आपका जो भी मेंटेनेंस कॉस्ट है या फिर जो भी एडिशनल चार्जेस है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि Buying a House भी एक अच्छी चीज है कि आपको जो EMI है उसके हिसाब से आप पे करते रहोगे, लेकिन आपका एक खुद का घर होगा। दूसरी तरफ रेंटेड एकोमोडेशन में क्या होगा कि आप रेंट पे करते रहोगे, आपका खुद का घर नहीं होगा, लेकिन आप उतना वेल्थ एक्यूमुलेट कर पाओगे जितना आप Buying a House के केस में कर सकते हो। दोस्तों आप मेरे बाकी के वीडियोस भी देख सकते हो। एक वीडियो में मैंने आपको SWP calculator को यूज करके आपका हर महीने कितना विड्रॉवल होगा और उसी के हिसाब से आपका प्रॉफिट्स कितना हो सकता है वो मैंने आपको समझाया हुआ है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। दूसरे और एक वीडियो में SIP यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग के हिसाब से अगले एक साल, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल और बीस साल तक के लिए आपके प्रॉफिट कितने हो सकते हैं एक पर्टिकुलर एक्सपेक्टेड रिटर्न्स को यूज करके, वो भी हमने देखा हुआ है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। फिक्स्ड डिपॉजिट्स में आपके रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होते हैं और कितना प्रॉफिट हो सकता है दोस्तों, वो भी हमने देखा हुआ है दूसरे और एक वीडियो में। इसके अलावा PPF यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड में आपका मंथली इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और ईयरली कंपाउंडिंग कैसे होता है वो भी हमने देखा हुआ है। इसके अलावा दोस्तों इनकम टैक्स फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के लिए old income tax slab rates और new income tax slab rates को लेकर आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो वो भी हमने देखा है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। तो दोस्तों ये सारे वीडियोस आप देख सकते हो एक प्लेलिस्ट में, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। दोस्तों इसके अलावा आप मेरे वेबसाइट से जो भी एक्सेल कैलकुलेटर चाहिए आप यहाँ पे ब्लॉग सेक्शन में आके जो भी एक्सेल कैलकुलेटर आपको डाउनलोड करना है वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसे कि हमने देखा 20 साल के बाद हमारा जो नेटवर्थ है, जो भी हमने कैलकुलेशंस के जरिए देखा है, वो ऑलमोस्ट सेम रहेगा दोस्तों जब हम एक नया घर खरीदते हैं या फिर रेंटेड एकोमोडेशन में रहते हैं। तो दोस्तों अच्छी बात यही होगी कि हम अपना एक घर खरीद लें और ये देखें कि हाँ हम उस लोन के ईएमआई को कैसे पे कर सकते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे यही है कि मैं आपको आइडिया देना चाह रहा था कि जब आप एक लोन का ईएमआई पे करते हो अगले 20 साल या फिर अगले 15 साल के लिए या फिर जो भी आपका लोन का tenure है, तो आपको आइडिया आ जाए कि आपकी सैलरी में से कितना जो लोन का ईएमआई है वो डिडक्ट होगा। और दोस्तों दूसरी तरफ अगर आप एक रेंटेड एकोमोडेशन में भी रहते हो तो आपके पास एक और आइडिया है कि आप उस रेंटेड एकोमोडेशन को कंटिन्यू रखो और दोस्तों दूसरी तरफ जो आपका डिफरेंस है यानी कि ईएमआई माइनस रेंट का जो मैंने आपको कॉलम दिखाया है वो वाला अमाउंट आप SIP के जरिए किसी अच्छे म्यूचुअल फंड में निवेश करो। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड्स में भी आपको बहुत ही आसानी से 10 से लेके 12% तक का रिटर्न्स बहुत ही आसानी से मिल जाएगा जब आप किसी अच्छे म्यूचुअल फंड में निवेश करोगे। दोस्तों मैंने कई सारे म्यूचुअल फंड रिटर्न्स के कैलकुलेशंस के वीडियोस बनाए हैं जब आप SIP यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग के जरिए निवेश करते हो या फिर लमसम इन्वेस्टमेंट्स करते हो, तो दोस्तों वो सारे वीडियोस आप देख सकते हो जिसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए हुए हैं। तो दोस्तों कंक्लूड करने के लिए अगर आप एफोर्ड कर सकते हो तो लोन का जो ईएमआई है उसको एफोर्ड कीजिए और अपना खुद का घर खरीदिए, ताकि आप पहले महीने से ही आपको लगे कि हाँ आप अपने खुद के घर में रह रहे हो। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ ऐसा नहीं कि रेंटेड एकोमोडेशन अच्छा नहीं है, आप रेंटेड एकोमोडेशन में भी रहकर SIP को शुरू कर सकते हो ताकि आपका नेटवर्थ जो है वो इंक्रीज हो। दोस्तों ये हर एक इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है, लोकेशन पे डिपेंड करता है और उनकी जो सैलरी है या फिर जो उनका जॉब प्रोफाइल है उन पे डिपेंड करता है कि क्या उन्हें एक नया घर खरीदना चाहिए या फिर रेंटेड एकोमोडेशन में रहना चाहिए। और अगर उनको रेंटेड एकोमोडेशन में भी रहना है तो दोस्तों कितने टाइम बाद उनको एक नया घर खरीदना चाहिए, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल बेसिस पे दोस्तों डिपेंड करता है। तो दोस्तों I hope आपको बहुत सारे इंसाइट्स मिले होंगे इस वीडियो को देखने के बाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंचे। दोस्तों आप इस वीडियो को शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी पता चले कि buying a house versus renting a house, इसका जो कंफ्यूजन है, इसकी जो भी क्वेरीज हैं वो अपनी क्वेरीज दूर कैसे करें। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए आप ये वाले वीडियोस देखो।